गुड मॉर्निंग प्यारे प्यारे बच्चों। कैसे हो? सब साथ साथ काम करे जा रहे हैं ना? वेरी गुड कुछ बच्चे एक तो काम नहीं भेजते हैं, वो वीडियोस देख लेते हैं बट काम नहीं भेजते हैं। तो बेटा ऐसे नहीं चलेगा, काम भी टाइम टू टाइम भेजते रहो, जिससे मुझे भी पता चले ना कि कौन बच्चा काम कर रहा है और कौन नहीं कर रहा है। ठीक है? अभी जो बेटा हमारी वीडियो है, ये है हमारी Maths की वीडियो। हमारे यहाँ Maths में एडिशन का हम आज वो करेंगे। हमने इसके अभी सिर्फ आपने पिक्चर्स वाले किए थे ना, जब आपको कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं तो आपने उनको ऐड करना है। आज हम इसके सम्स शुरू करेंगे और इसके लिए आपको बेटा मैंने एक चीज़ थोड़ा सा अलग बताना है। अभी वैसे तो आपने केजी में भी किया है ये सिंपल सम्स, बट केजी में आपने लाइंस लगा लगा के किए होंगे। अब कोई भी बच्चा लाइन लगा के नहीं करेगा, ठीक है। अभी आपको टफ लगेगा, थोड़ा सा मुश्किल लगेगा पैटर्न, बट स्टिल आप रूटीन में करते रहोगे तो आपको इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी। आपने माइंड में नहीं करना है, वो लाइंस लगा के नहीं करना, सॉरी, ठीक है। चलो अब मैं बताती हूँ कि कैसे करेंगे हम। जैसे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है फोर प्लस थ्री, ठीक है। फोर में हमने थ्री को प्लस करना है। हमारी जो ऊपर वाली डिजिट है उसको आपने माइंड में रखना है, four keep in your mind, और नीचे कितना है थ्री, देन थ्री अपने फिंगर्स कर लो, ठीक है। अब फोर से आगे बढ़ना है आपने, फोर तक तो ऊपर दे रखा है ना, फोर से आगे बढ़ो, five six and seven, seven आ गए। यहाँ पे कितना लिखा है सेवन, ठीक है बच्चा। अब ऐसे ही next five plus two, five keep your mind and two fingers. Next five से आगे बढ़ो, सिक्स एंड सेवन, तो यहाँ पे कितना आएगा सेवन, ठीक है ना। ये देखो ऐसे ऐसे ही अगला है फोर प्लस वन, ये तो वैसे सिंपल है, four keep your mind one finger, four से एक आगे बढ़ोगे तो क्या आएगा फाइव, ठीक है। Next seven plus two, seven keep your mind two fingers, seven से आगे बढ़ो एट एंड नाइन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा नाइन, ठीक है। Next is three plus three, three keep your mind three fingers, three से आगे से बढ़ना है फोर फाइव एंड सिक्स, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा सिक्स। आया बेटा कुछ समझ में? अभी आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा बट धीरे धीरे सीख जाओगे। लाइंस लगा के बेटा आप डिपेंडेंट बन जाते हो फिर, क्योंकि अब ठीक है आप फर्स्ट क्लास में कर लोगे लाइंस लगा के, बट आगे सेकंड क्लास में जब जाओगे तो कैलकुलेशन और बड़ी हो जाती है, फिर कहाँ तक कितनी लाइंस लगाओगे, तो इसलिए बेटर है ना कि हम अभी से लाइंस को छोड़ दें और अपने फिंगर्स के भरोसे चलें। आपको अच्छा पता है, चलो एक नॉलेज की बात बताती हूँ बीच में ही। आपको पता है कि हमारी जो फिंगर्स हैं वो टेन है ना? इसीलिए जो हमारे नंबर्स हैं उनका बेस वन टू टेन है। हर चीज़ में देखना आप, आपके फ़ोन में इतना ही होता है, zero one two three four five six seven eight nine. Laptop होंगे, लैपटॉप में ऐसे ही होता है। हर जगह आपको कहीं पे भी दिखेगा ना तो नंबर्स ऐसे ही लिखे होते हैं। वो रीज़न क्या है, क्योंकि हम जब पहले थे ना बहुत पुराने टाइम में, तो सिर्फ फिंगर्स पे ही काउंट करते थे, तो इसलिए जो हमारी कैलकुलेशन का बेसिक होता है वो क्या है, टेन है। ठीक है, फिर इसलिए हम भी ऐसे ही करेंगे। अब हम हम लाइंस लगा के नहीं करेंगे। इससे अगले करते हैं बेटा फाइव प्लस नाइन। अब आपको दोनों हाथ की फिंगर्स यूज़ करनी पड़ेंगी, है ना। कैसे करोगे, पहले आप फाइव को क्या करोगे, five keep in your mind and nine fingers, nine fingers, five and four. ठीक है, अब प्लस करो, चलो किसके नीचे चलना है, फाइव से। फाइव से नीचे जाओगे नाइन तक जाना है, six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen. क्या आंसर आएगा इसका हमारा, फोर्टीन। ठीक है, ऐसे ही अगला क्वेश्चन है seven plus eight. Seven plus eight को भी हमने सेम करना है। Seven keep your mind and eight fingers. Eight fingers हो गई ना मेरी। अब आप बढ़ो किसके नीचे, सेवन से नीचे। सेवन से नीचे काउंट करो, eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen and fifteen. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फिफ्टीन। ठीक है बेटे, समझ आ रहा है ना। आगे four plus five, four keep your mind, five fingers आपकी, फोर के आगे से बढ़ो, five six seven eight nine. Answer क्या आ जाएगा आपका, नाइन। ठीक है, अब आगे आप अपने आप करो जरा साथ साथ, चलो फिंगर्स ओपन करो अपनी। हम्म, अगला क्वेश्चन है सिक्स प्लस एट। सिक्स को माइंड में रखो और एट फिंगर्स ओपन करो अपनी। ठीक है, कर ली सबने। अब आपने सिक्स को नहीं काउंट करना है, सिक्स से आगे से काउंटिंग शुरू करनी है। करो जरा, seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen. आ गया ना सबका फोर्टीन आंसर। बस कितना इजी है, कुछ है ही नहीं इसमें, है ना। चलो अब नेक्स्ट भी करो, seven plus four, seven keep your mind, four fingers, seven से आगे एट नाइन टेन इलेवन। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इलेवन।
इजी है ना? ठीक है, अब ये भी आप करो, चलो सिक्स प्लस सिक्स, सिक्स को माइंड में सिक्स फिंगर्स, सिक्स के आगे से काउंट करो, seven eight nine ten eleven twelve. ऐसे ही four plus nine, four keep your mind, nine fingers करो और फोर के आगे से काउंटिंग शुरू, five six seven eight nine ten eleven twelve and thirteen. सबका थर्टीन आया है। आपको तो आ गए, कितनी जल्दी आ गए ना, आप अब तक वैसे ही लाइंस लगा लगा के करी जा रहे थे। Next two plus six, two keep your mind and six fingers करो जरा सिक्स फिंगर करके, टू से आगे से count, three four five six seven eight, तो कितना बन गया हमारा eight. Two plus four, two and four fingers, three four five six, six. Three plus four, three keep your mind, four finger, four five six seven, कितना आ जाएगा हमारा सेवन। ये तो बेटा मैंने आपको बता दिया सॉल्व करके, इससे के आगे जो तीन लाइन्स है ये आपने खुद सॉल्व करनी है, ठीक है। इजी है बिल्कुल, कुछ भी नहीं है और लाइंस लगा के नहीं करनी है। सबने यही फॉर्मूला बनाना जो भी मैंने आपको बताया ना, ऊपर वाले को कीप your mind करना है, जहाँ नीचे लिखा हुआ है उतने फिंगर्स ओपन करने हैं, देन इससे आगे से आपने काउंटिंग शुरू करके वहाँ तक काउंट करना है, ठीक है बच्चों। अभी नहीं हुआ कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं होगा आपको थोड़ा हेल्प ले लेना मम्मा की, बट लाइंस लगा के नहीं करना है, ठीक है। अभी आपका Maths का होमवर्क यही है बच्चा, और ध्यान से अच्छे से करना है और घर पे ही रहना है अभी, ठीक है। Bye bye.